हे गाईज दिस में म्रेदु आर्श वागता आपका अपनी चैनल लानबाई म्रेदु में तो फ्रेंड्स आज मैं आप लेक बहुत ही अलग टॉपिक लाई हूँ जो सिलेबस से बाहर का है और यहां की एक्जाम्स में नहीं आएगा पर यह टॉपिक आपको पता आई होगा तो गेस करिए यास, आजका हमारा टॉपिक है healthy lifestyle तो आप लोगों को अक्सर पताई होता है कि healthy lifestyle हमें इनहेj फॉलो करना चाये healthy चीज़े खानी चाये बगर बगरा पर आप लोग भूल जाते हो इसे follow करना तो इस वीडियो में मैं आपको तो फिर से एक बर रिमाइंड करने आई हूं healthy lifestyle और आप इस वीडियो को सिर्फ देखी काई नहीं follow भी करेगा So let's start So friends जो सबसे पहला question healthy lifestyle में उठता है वो है how we have to maintain healthy lifestyle तो हमें हमें maintain कैसे करना होता है healthy lifestyle को तो जैसे कि आपको पताई है कि हमें healthy lifestyle में healthy food खाना चाहिए junk food नहीं खाना चाहिए हमें exercise करनी चाहिए और हमें yoga करना चाहिए और yoga में आप सूरे नमस्कार भी कर सकते हैं वो सबसे फाइदे मन्द होता है और हमें आपनी move body move body को move करना चाहिए हमें water पीना चाहिए बहुत ज़्यादा जिता आप पी सकते हो 8 glasses every day और आप green vegetables खाईए या fruits खाईए तो ये सब हमारे आजाते हैं maintain healthy lifestyle में तो अब हमारा अगला topic की और बढ़ते हैं तो friends अगर आपको healthy food खाना है तो we have to eat rainbow diet अब आप लोग सोचोंगे rainbow diet होती क्या है तो मैं आपको बता देती हूँ जैसे कि आप picture में देख सकते हैं कि यहाँ rainbow बनाए कि इसका बनाए fruits का fruits का तो इन fruits और vegetables का बना हुआ है ये rainbow तो इसका मतलब है हमें अलग अलग different different colors के food खाने चाहिए यह नहीं आपको करना कि मुझे tomato नहीं पसंद मैं नहीं खाऊंगा मुझे Spanish नहीं पसंद मैं नहीं खाऊंगा यह नहीं करना जी सारे fruits and vegetables आपको खाने होता है और rainbow diet को आप जरूर से जरूर इस्तमाल करेगा तो हम आपको define बता देती हूँ rainbow diet की if we eat different colors of fruits and vegetables in our diet called rainbow diet इसका मतलब है अगर हम different colors of fruits and vegetables अलग-अलग colors के fruit and vegetables खाएंगे तो उसे हम बोलता है rainbow diet तो friends अब हमारा अगला है guess the fruits and vegetables तो जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि यहां पे different different dots में different different colors दे रखे हैं तो यहां पे कौन-कौन से colors है? orange है, red है, green है, yellow है, purple है और white तो अब हम किसे start करें? orange से start करते तो orange से हमारा orange ही हो जाएगा और pumpkin भी हो जाएगा ठीक है? तो red से हमारा हो जाएगा apple, strawberry, green से spanish, cucumber, yellow से हमारा होगे banana, lemon है ना, purple से हमारा होगे brinjal, white से हमारा होगे lesson, जिसा हम बोलते हैं English में ginger और ठीक है? तो यह सारे हमारे हो गए colors and different colors और उनके fruits and vegetables तो friends सब यह home पे भी कर सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं activity कि आप कोई साभी color लीजिए और सोझे कि कौन सा vegetable उस color का है? या fruits तो guys सब आप सोच रहे होंगे कि और हमें क्या खाना चाहिए या drink करना चाहिए, मतलब पीना चाहिए, what else should I eat or drink? तो सबसे पहले जो सबसे important चीज होती है, वो होती है, drink lots of water जैसे मैंने आपको इस सुरुवात में भी पितायता है, आपको everyday 8 glass to water पेना ही पेना चाहिए तो आप please इसे follow करीगा, तो अब हमारा next है nuts and seeds तो आप nuts खाएगे, seeds खाएगे, अलग-अलग fruits के हैं न, तो ये बहुत हमें protein देते हैं और बहुत हमारे लिए healthy होते हैं, whole grains हमें खाना चाहिए, सारी grains हमी खानने चाहिए, ठीक है, अब उसके बाद होगे less sugar, हमें कम sugar खाना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा सुगर खाएंगे तो उससे सुगर भी हो सकती है, इसलिए less sugar खाना चाहिए और last में milk पीना चाहिए, क्योंकि milk हमें calcium देता है, grow करने के ये, तो अब चलते हैं और आगे, अगर फ्रेंड्स आप बैठे बैठे घर में बोरू गया है, तो आपके लिए मैं इकलाई हो fun activity, जिसका नाम है let's rock and roll, तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको तीन चीज़े करने हैं जासा आपकी body move होए, तो इसमें आपको क्या करना है, रूल करना है आपने hands को, slap करना मतलब चुटकी बजानी है, ठीक है और इसमें clap करना है आपको, इसमें hands up, hands down करना है और jump करना है, तो इससे क्या होते हैं हमारी body move होती है, तो start करे, roll, जल्दी जल्दी करिए, oh friends आप भी एक कर रहे हूं और इससे आपकी body को फाइना होगा, हमारी जल्दीस कार्टogenic को, कर Torres, नहीं के अत्यानी कुटकी कर वे रहे हैं है ले कर दिएमारी को, random turn snap hands up hands down hands up hands down snap clap तो यह थी हमारी फ़न अक्टिविटी और हुप काई आपको यह बहुत अच्छी नेखियोंगे तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं क्या नेक्स्ट काई क्या जानते हैं शबच सकते हैं यह बच्छे हमने कोई डांस कर रहा है घाल रहा है वहए ंधब हना ना कोई कसी से और कि अब मैध को चीजेम यहां लंग से एक वड़ी में कर hanging चीजन क कई हमारी बोडी हमारी बॉड़ी हब हonse भी हम स्टीर PGD फिर नीचे आए ये मूव बोड़ी हो गई है ना और हमां हम कोई गाना गया है यस जैसे बच्चा वहां गिटार बचा रहा है और यहां पर इसकिपिंग भी कर सकते हैं ठीक है और आप चल सकते हैं उसमें भी बोड़ी मूव हो रही है ठीक है तो हमें आपनी बोड़ी ना आप पोड़ी तो अगर बढ़ते हैं तो मूव योर बोड़ी में आप क्या क्या आता है तो अगर हम एक्सरसाइस नहीं करेंगे तो हमें लेजिनेस सा लगता है और एक्सरसाइज इस इनपर्टेंट तो कीप यार मांइन एड बोड़ी एक्टिव आपक अपकी पैरन्स भी बोलते हैं exercise करो है ना इसलिए बोलते हैं जिससे आपका mind और body active रहे और अगर हम नहीं करेंगे तो क्या होगा laziness and lethargy lethargy मतलग होता है alice, alice आजाता है और अगर हम exercise करेंगे तो क्या होगा laziness और alice जो है वो goes away वो दूर हट जाएगा तो अब आम नेक्स टॉपिक पे चलते हैं